हेलो माई यूट्यूव फैमिली तो याई थी में चाय बनाने लेकिन मुझे बापत जाना पड़ा मेरा बेटा चोटा है वो रोने लगा तो चाय से पहले मैंने बनाया अपने लिए कालू का पराथा तो आलू में थोड़ा सा भूनकर में बेसंज होता है उसको मिक्स कर लेती तो आपको जाड़ो में बहुत ही फायदा करता है तो आप भी इस बात को जरूर समझें और एक बार चाय जरूर पीएं और ये बीच में मुझे चड़ा एक्टिंग का भूत तो चलिए स्टार्ट करते हैं चाय बनाना तो सबसे पहले मैंने एक पैन में डाला है एक कप पा सबसे जरूरी बात है कि आपका गड़ अच्छा होना चाहिए तो ये इने डाल दी हादी चमच चाय पत्ती, एक टिपी ये दूंगी में आपको कि आप गड़ की चाय में थोड़ी तो आप दो चमच गुर्ड डाल दीजिए और बाकि आप अपने स्वाथ के अकॉर्डिंग उसको डाल सकते हैं तो अम आने ये फोड को थोड़ा सा फोड के और मैंने ये डाल दिया है गुड अब क्या होगा कि मैं गैस के फिलम को बिल्कुल लो रखोंगी जिससे की चाय धी जल जाएगा गुड की चाय में कभी भी आगर आप दूद खौलती हुई चाय में जैसे नॉर्मल चाय में उपर से दूद डाल देते हैं तो इस तरीके से डालेंगे तो फट ही जाएगी तो इसके लिए आपको करना क्या है आपको एक साइड आप चाय को उबलने दीजिए और दूसरी साइड आप दूद को तेज गरम कर लिजिए जब हम उसको अलग से लेके उपर से मिक्स करेंगे तो उसमें क्या होता है चाय का टैंपरिचर चेंज हो जाता है और चाय नहीं फटती है तो यही इसकी टिप है आप इस तरीके से बनाईए तो यही देखिए चाय अब चाय खौलने के बाद मैं इसको एक कप में ट्रांसफर कर लोगी और ट्रांसफर करते करते इसके टैंपरिचर में चेंजिंग आ जाएगी बस वही हमें चाहिए इस तरीके से आप इसमें ट्रांसफर कर लिजिए और आपकी चाय बिल्कुल रेडि है आप एक बात और गुड़ की चाय बनाएं तो इसमें थोड़ा अच्छा दूद डालें मतलब थोड़ा दूद गाड़ा ही डालें तो उतनी ही उसका फ्लेवर अच्छा आता है एक चीज और बताती हूं मैं आपको अगर आपको गुड़ को टेस्ट करना है तो यह देखिए मैंने वही फ्र गुड़ कर आपको दिखाया है तो यह गुड़ जो है देशी गुड़ होता है यह अच्छा बोल सकते हैं तो यह देखिए खराब नहीं होगी चाय तो इसलिए आप हमेशा जब भी चाय गुड़की बनाएं तो उसको अलग-अलग मिक्स करें और बाद में उबालने के जं करें चैनल को